नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं biharwala Rjv YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं ये बात करने वाला हूँ जो AITT का 111 का एग्ज़ाम है उसके बारे में बात करूँगा। जैसा कि मैं आपको कल एक वीडियो दिया था जिसमें कब हो सकता है एग्ज़ाम, इसको लेके मैं आपको बताया था कि कब हो सकता है, इसके संभावना को लेके आपको एक वीडियो बना के आपको दिया था। लेकिन आज देखिए ए AITT 111 एग्ज़ाम का जो है ना नोटिस आ गया है IBM portal पे, जो NAPS का जो पोर्टल है उस पर नोटिस आ गया है। और कब एग्ज़ाम होगा, कब प्रैक्टिकल डेट दिया है, कब मतलब एडमिट कार्ड निकलेगा, ये सब कुछ बताया गया है। तो चलिए आपको बताते हैं, वीडियो में पूरा बताते हैं आपको कि कब एग्ज़ाम हो सकता है। तो वीडियो के साथ बने रहें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों चलते हैं डायरेक्ट अभी हम गूगल खोलते हैं, आपको सब कुछ लाइव दिखाएंगे करके। तो सबसे पहले अभी हम गूगल खोल लिए, ठीक है। तो इसमें अभी आपको बताते हैं क्या करना है। तो गूगल हम खोल लिए हैं, अब यहाँ पे नैप्स का पोर्टल जो है उसको हम खोलेंगे, ठीक है, IBM portal. अब यहाँ पे इसको ओपन करेंगे, ठीक है। अब इसको ओपन जब करेंगे हम तो ये ऑफिशियली पेज पे आ गए। और आप देखिए कि ये जो ऑफिशियली पेज है उस पर आने के बाद ये आप ऊपर में जो देख रहे हैं रेड कलर का जो चल रहा है, इसी में अपडेट पता चलता है कि जो नया अपडेट क्या आया उसी बार। तो अभी हम आपको दिखाते हैं एग्ज़ाम को लेके, AITT 111 का एग्ज़ाम को लेके क्या अपडेट आया। तो अभी दिखाते हैं आपको। तो अभी आपको दिखाते हैं ये रेड कलर का है, इसमें आपको क्लिक करके ये डाउनलोड किए हुए हैं हम। और ये अभी आपको हम खोल के दिखाते हैं ये पूरा। आ, तो अभी आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या है ये नोटिस। ये देखिए आपको दिखाते हैं government of India, ministry of skill development है, स्किल डेवलपमेंट सॉरी। तो वो देखिए ये पूरा वहीं का है। और AITT 110 का, 111 का जो है आ, मतलब कि एग्ज़ाम को लेके नोटिस आया है। तो अभी देखिए इसमें क्या है, इसमें डेट वगैरह सब कुछ मेंशन किया गया है और ये आपके सामने हम डाउनलोड किए, कोई फेक नहीं, आप भी जाके चेक कर सकते हैं, ऐसा कोई बात है नहीं। तो उसमें आपको आप समझाते हैं कि क्या कब कब हो सकता है। देखिए आ, हम जैसा कि आपको कल का वीडियो में बताया कि नवंबर दिसंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर के आसपास हो सकता है, सब कुछ सही रहा तो। लेकिन देखिए ये सितंबर के आसपास ही डेट दे दिया एग्ज़ाम का, तो ये बहुत अच्छी बात है। एक सौ ग्यारह AITT 111 के जितने भी बैच के स्टूडेंट हैं सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है। और आप लोग बहुत अच्छे तरीक़ा से तैयारी करें, समय बहुत कम है ताकि एक बार में आप निकाल सकें। तो अभी पहले आपको हम समझाते हैं इस चीज़ को। तो देखिए देखिए इसमें प्रैक्टिकल डेट जो है, पहले बार में प्रैक्टिकल डेट जो दिया हुआ है वो क्या लिखा हुआ है, practical engineering drawing sessional marks establishment पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से तेईस सात दो हज़ार इक्कीस। और इसको टाइमिंग दिया गया है उन्नीस दिन का, यानी कि जो इस्टेब्लिशमेंट है, मतलब कि जो जहाँ से हम लोग अप्रेंटिसशिप का ट्रेनिंग लिए हैं, जैसे कि रेलवे में लोको शेड होता है, कोच फैक्ट्री होता है, या जहाँ से भी करते हैं हम, और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में से करते हैं हम, या फिर और भी जितने भी विभाग हैं उन सभी से हम अप्रेंटिसशिप करते हैं जहाँ से भी, तो उन सभी इस्टेब्लिशमेंट को क्या ये मतलब दिया गया है समय, मतलब कि पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से तेईस सात दो हज़ार इक्कीस यानी उन्नीस दिन का टाइमिंग दिया गया है कि आपको प्रैक्टिकल आपका करवा लेना है। इसका जो भी है इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल जो है ये पूरा आपको करवा के उन्नीस दिन में करवा लेना है। फिर उसके बाद क्या दूसरा नंबर में देखिए क्या कर रहा है, online registration, exam registration, apprenticeship. उसके बाद जो है तेईस तक ये होगा। फिर चौबीस सात दो हज़ार इक्कीस से दस आठ दो हज़ार इक्कीस यानी इसको अठारह दिन का टाइमिंग ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए, एग्ज़ाम रजिस्ट्रेशन के लिए, मैंने फॉर्म भरने के लिए चौबीस सात दो हज़ार इक्कीस से दस आठ दो हज़ार इक्कीस तक का टाइमिंग दिया गया है, जिसमें अठारह दिन का समय दिया गया। फिर उसके बाद तीसरा नंबर में देखिए क्या कह रहा है, online exam centre mapping, CBT exam agency, यानी कि जो एजेंसी जो एग्ज़ाम मतलब कंडक्ट करती है, उस जो एजेंसी लेती है एग्ज़ाम कराने के लिए, तो उनको दस दिन का टाइमिंग दिया गया है, ग्यारह आठ दो हज़ार इक्कीस से बीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक दस दिन का उनको टाइमिंग दिया गया। फिर देखिए चौथा नंबर में क्या कहा गया, हॉल टिकट डाउनलोड, यानी कि जो एडमिट कार्ड है उसको डाउनलोड करने के लिए तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस से तीन नौ दो हज़ार इक्कीस यानी बारह दिन तक हम अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, मतलब कि एक सौ ग्यारह बैच का एग्ज़ाम को लेके। और अब देखिए फाइनली पाँचवा नंबर में क्या कहा गया है, पाँच नंबर में जो कहा गया है online CBT exam, CBT exam agency, मतलब जो ऑनलाइन हम लोग का सीबीटी एग्ज़ाम होगा अप्रेंटिसशिप का एक सौ ग्यारह बैच का, ठीक है, AITT एक सौ ग्यारह बैच का, तो वो चार नौ दो हज़ार इक्कीस से आठ नौ दो हज़ार इक्कीस यानी चार सितंबर से लेके आठ सितंबर तक होगा, जिसमें कि पाँच दिन का समय दिया गया, मतलब पाँच दिन में ये AITT एक सौ ग्यारह का बैच का जितना भी है एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये ऑफिशियली आपके सामने ही हम डाउनलोड करके दिखाएं और आ, कोई फेक नहीं है। और एग्ज़ाम का डेट आ गया है, बहुत अच्छी बात है। एक सौ ग्यारह बैच वाले बहुत सारे भाई लोग को ये होगा कि एक सौ दस का बी का एग्ज़ाम कब होगा, तो अभी उसका कोई डेट नहीं आया है, एक सौ दस का बी का कुछ वैसा कुछ नहीं आया नोटिस। अगर ऐसा कुछ भी आता है तो आपको ज़रूर बताएंगे, वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर बताएंगे। और ये एक सौ ग्यारह बैच का जो भी अप्रेंटिस साथी हैं उनके लिए है, और अच्छा तरीक़ा से आप तैयारी करें क्योंकि समय कम है और प्रैक्टिकल आपका इतने दिन के बीच में आपको जहाँ जो भी आपका इस्टेब्लिशमेंट है वहाँ से कॉल आएगा प्रैक्टिकल के लिए ज़रूर आएगा, ताकि उनको भी, अब उनको भी ये चीज़ के लेके उनको, उनके पास भी ये नोटिस चला गया होगा और वो खुद चाहेंगे कि प्रैक्टिकल इतना इतना दिन के लिए उनको दिया गया जिम्मेदारी कि इतना दिन तक में आपको प्रैक्टिकल करा लेना है। फिर उसके बाद फॉर्म भरना है, फिर एग्ज़ाम सिटी को लेके एजेंसी ये करेगा, उसके बाद फिर हॉल टिकट जो है डाउनलोड हो जाएगा, उसके बाद आपका चार सितंबर से आठ सितंबर तक में एग्ज़ाम होगा।
तो बहुत अच्छी बात है, जितने भी भाई लोग हैं सबसे यही बोलेंगे, जिनका जो ट्रेड है Electrician, Fitter, प्लम्बर जो भी है, वेल्डर, जितना भी ट्रेड है आपका, जो जो ट्रेड से हैं आप, उस ट्रेड का अच्छे तरीक़ा से तैयारी करिए, क्योंकि जहाँ से आप काम किए हुए हैं उसका कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। जो ट्रेड जैसे जो आईटीआई जो किए हैं उसका जो ट्रेड है उसका अच्छे तरीक़ा से तैयारी कीजिए, ताकि एक बार में आपको पास कर लेना है एग्ज़ाम, ताकि एक बार में आप पास कर लीजिए और आपके पास आप जो है अप्रेंटिसशिप होल्डर कहला जाइए पूर्ण रूपेण, आपके पास सर्टिफिकेट आपके पास हाथ में आ जाए। इससे ये होगा कि जैसे आगे दिन जो जैसे कोई भी वैकेंसी आती है तो उसमें आप बैठ के मतलब आप उसका बेनिफिट उठा पाएंगे, क्योंकि अगर आपके पास सर्टिफिकेट नंबर नहीं रहेगा तो आप बेनिफिट नहीं उठा पाइएगा। अगर आप अच्छे तरीक़ा से तैयारी नहीं कीजिएगा तो आप फेल कर जाइएगा, फिर आपको दूसरा सप्लीमेंट्री में बैठना पड़ेगा, यानी कि आपको फिर दूसरा 112 में बैठना पड़ेगा एग्ज़ाम के लिए, तो बहुत सारा लफड़ा हो जाएगा। और तो इसलिए आपको चार बार टाइम दिया जाता है, एक बार ये वाला फॉर्म भरा के उसके बाद तीन बार और दिया जाता है। तो अब इतना जानिए कि हमको चार बार का इंतज़ार नहीं करना है, एक बार में हमको निकाल के क्लियर कर लेना है, ताकि अच्छे तरीक़ा से अपना बाद में फिर उसका बेनिफिट उठा सके। तो जो भी मटेरियल आपको जहाँ से मिलता है, जो भी ट्रेड का बहुत सारा बुक है, उससे आप जो भी है उसका उसको तैयारी कीजिए अच्छे तरीक़ा से, ताकि एक बार में एग्ज़ाम आपका निकल जाए। और जिन भाइयों को ये लग रहा था कब होगा एग्ज़ाम, नहीं होगा, तो लीजिए आपका डेट आ चुका है। और कल ही मैं इसके लेके वीडियो बनाया था, लेकिन आज देखिए डेट आ चुका है, फाइनली ऑफिशियली आ गया है डेट। तो अब इस पर तो एकदम तरह से मतलब विश्वास किया जा सकता है, क्योंकि हम ये चीज़ आपको सामने ही चेक करके दिखाएं, कोई फेक नहीं है। तो आप अच्छे तरीक़े से तैयार कीजिए और अच्छा से एग्ज़ाम दीजिए, ठीक है। Thank you so much.